हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं मैं मनोज जोशी अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Manoj MLT। तो दोस्तों आज हम जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं उस टॉपिक का नाम है Bombay blood group. तो आज हम जानेंगे Bombay blood group के बारे में। तो उससे पहले दोस्तों अगर आप मेरे चैनल में पहली बार हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बगल में जो बेल आइकन है उसे जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि जो भी वीडियो मैं अपने चैनल में अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच सके। तो चलिए दोस्तों जानते हैं Bombay blood group के बारे में। तो Bombay blood group ये क्या था दोस्तों, ये क्या होता है? एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था भेंडे। उन्होंने 1952 में 1952 में बॉम्बे में जब ब्लड ग्रुप कर रहे थे, वो एक खोज कर रहे थे ब्लड ग्रुप के ऊपर, एक उनका रिसर्च चल रहा था। तो उन्होंने क्या देखा कि मेनली होता क्या है, ब्लड ग्रुप जो हमारे होते हैं, सबसे पहले देख लेते हैं A blood group, B blood group, AB blood group और o blood group. ठीक है, ये क्या हमारे ग्रुप है, ठीक है, ब्लड ग्रुप है। मेनली चार टाइप के होते हैं। ये मैं ABO system की बात कर रहा हूँ जिसमें हमारे चार टाइप के ब्लड ग्रुप होते हैं। अगर हम इसमें RH system डाल देते हैं तो A positive, B positive, A negative, B negative, positive negative लगा के ये टोटल हो जाते हैं 8। ठीक है, RH और ABO group को जब हम इकट्ठा मिलाते हैं तो 8 ब्लड ग्रुप होते हैं टोटल। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हुआ, जो ब्लड ग्रुप ए होता है उसमें एंटीजन होता है दोस्तों। एंटीजन क्या होता है, ए, ये एंटीजन कहाँ पर होता है दोस्तों, आरबीसी के सरफेस पर। ठीक है, ये एंटीजन कहाँ पर होता है, आरबीसी के सरफेस, जो रेड ब्लड सेल होता है हमारा उसमें ये एंटीजन प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, ब्लड ग्रुप एंटीजन। ठीक है, और इसमें एंटीबॉडी कौन सा होता है ये ब्लड ग्रुप में, एंटीबॉडी सेम एंटीबॉडी नहीं हो सकता है, एंटीजन और एंटीबॉडी सेम नहीं हो सकते। अगर ये सेम होंगे तो ये आपस में क्या करेंगे, क्लम्प करेंगे और लाइस कर देते हैं ब्लड से आरबीसी को। ठीक है, तो इसलिए सेम सेम नहीं होता है, इनमें रिएक्शन हो जाती है। तो इसलिए ए एंटीजन है तो यहाँ पर बी एंटीबॉडी होगा। ठीक है, और बी है तो उसमें एंटीजन बी होगा और एंटीबॉडी ए होगा। ठीक है, और AB blood group में क्या होगा, इसमें एंटीजन ए भी होगा बी भी होगा, लेकिन एंटीबॉडी कोई भी नहीं होगा। ठीक है, और o blood group में क्या होता है, इसमें कोई भी एंटीजन नहीं होता है और एंटीबॉडी ए और बी दोनों होते हैं। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। लेकिन एक चीज़ कॉमन होती है सारे ब्लड ग्रुप में, ए हो या बी हो, ए बी हो, ओ एच हो, ओ हो, इन सब में एक एंटीजन सेम होता है, एच एंटीजन सभी में होता है। ठीक है, ये याद रखना, ये ध्यान में रखना। एच एंटीजन आपका ए ब्लड ग्रुप में भी होगा, B blood group में भी होगा और AB में भी होगा और o blood group में भी एच एंटीजन होगा। तो एच एंटीजन सभी में आपको देखने को मिलेगा। लेकिन क्या हुआ, जब भेंडे ने 1952 में ये रिसर्च करी, ये खोज करी, तो उन्होंने देखा कि जो आरबीसी है उसमें उसमें क्या है, उसकी सरफेस में जो आरबीसी है, आरबीसी, तो उसकी सरफेस में ना तो ए एंटीजन है, ना बी एंटीजन है, ठीक है, ना बी एंटीजन है और ना ही एच एंटीजन है, कोई भी एंटीजन उस ब्लड ग्रुप में नहीं है। तो उन्होंने बताया कि क्योंकि आप जानते हैं कि जो ब्लड ग्रुप, जो एच एंटीजन है वो कॉमन होता है सब में, लेकिन इस ब्लड ग्रुप में ना एच एंटीजन भी प्रेजेंट नहीं था, ठीक है, कोई भी एंटीजन इस आरबीसी में प्रेजेंट नहीं था। और उन्होंने दूसरी चीज़ देखी, जो ये एच एंटीजन है, सॉरी जो ये ब्लड ग्रुप है जिसमें ना ए है ना बी है ना एच एंटीजन है, उसमें लेकिन क्या है, क्या चीज़ है, ए एंटीबॉडी भी है, बी एंटीबॉडी भी है और एच एंटीबॉडी भी है, ठीक है, ए बी एंटीबॉडी है, ठीक है, एंटीबॉडी, ठीक है, ये तीनों एंटीबॉडी इसमें प्रेजेंट है, A antibody, B antibody, H antibody, ये तीनों प्रेजेंट है। लेकिन एंटीजन क्या है, ये एंटीजन क्या है, एंटीजन क्या है, एब्सेंट, ठीक है, और ये प्रेजेंट, ठीक है, ठीक। तो उन्होंने क्या देखा उसमें, उस ब्लड ग्रुप में जो बॉम्बे ब्लड ग्रुप, जो इस टाइप का ब्लड ग्रुप था कि उसमें ना एक ब्लड ए एंटीजन है, ना बी एंटीजन है, एच एंटीजन, लेकिन एंटीबॉडी तीनों थे। तो उन्होंने इसको क्या बोला, Bombay blood group, क्योंकि इसकी खोज कहाँ हुई थी, बॉम्बे में की थी, तो इसलिए इसका नाम Bombay blood group पड़ा, ठीक है, इतना क्लियर है। तो उसके बाद आगे देखिए, सीरा प्लाज्मा, सेम वही चीज़ है जो मैं समझा रहा था आपको, वही लिखा गया है। Sera plasma of this person contain anti A, anti B and anti H antibody, ठीक है, सेम मैंने आपको बताया कि उसमें एंटीजन तो कोई भी नहीं था, ठीक है, और लेकिन एंटीबॉडी एंटी ए भी था, एंटी बी भी था, एंटी एच भी था, ठीक है। और आगे क्या है, they can accept the blood only from their own group OH और बॉम्बे टाइप, ठीक है। ये इस टाइप के जो पर्सन होते हैं जिनमें इस टाइप का ब्लड Bombay blood group वाले जो होते हैं या OH ब्लड ग्रुप वाले जो होते हैं, वो एक्सेप्ट केवल उसी ब्लड ग्रुप को एक्सेप्ट करेंगे, सेम ब्लड ग्रुप को। Bombay blood group वाला Bombay blood group वाले से ही सेम ब्लड ले सकता है, ठीक है। बाकी ना ए से ले सकता है, ना बी से ले सकता है, ना ए बी से ले सकता है, ना ओ से ले सकता है। क्यों? इसमें क्या है, अगर वो ए से लेता है, ठीक है, बॉम्बे ब्लड ए से लेता है, तो यहाँ पर क्या है, इसके अंदर इसके पास कोई एंटीजन नहीं है, लेकिन एंटीबॉडी क्या है, ए है। तो ए एंटीजन और ए एंटीबॉडी आपस में क्या करेंगे, रिएक्शन करेंगे, ठीक है। बी भी यहाँ पर क्या है, बी से लेता है तो भी दिक्कत है, क्योंकि यहाँ पर बी है, बी एंटीजन है, और यहाँ इसके पास क्या है, बी एंटीबॉडी है एच के Bombay blood group के बाद, तो ये दोनों भी आपस में रिएक्शन करेंगे। ए बी से भी नहीं ले सकता क्योंकि यहाँ पर ए बी है, बी भी एंटीबॉडी दोनों है, इनसे भी नहीं ले सकता। और ओ से भी नहीं ले सकता। क्यों? ओ के पास क्या है, एच एंटीजन है, लेकिन इसके पास क्या है, एच एंटीबॉडी। यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, रिएक्शन हो जाएगा, तो ये एक्सेप्ट नहीं करेगा। इसीलिए ये बहुत रेयर ब्लड ग्रुप माना जाता है, लाखों में से किसी एक पर्सन में ये देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये है blood group, Bombay blood group किसे बोलते हैं ये आप समझे। लेकिन मैं एक चीज़ बता, अभी ये और भी है इसमें, मैं आपको बताता हूँ। तो मैं आपको ये बता रहा था आगे को कि जो भी ब्लड ग्रुप हमारे होते हैं, चाहे ए हो, बी, ए बी, ओ, जितने भी ब्लड ग्रुप हैं हमारे, वो क्या हैं, वो कहाँ से डिराइव्ड होते हैं, कहाँ से बनते हैं, इस एच एंटीजन से, ठीक है। इस एच एंटीजन से ही वो निकलते हैं, ठीक है। तो ये आप देख पा रहे हैं, ये क्या है, ये इस गैलेक्टोज, ये क्या है, ये एच एंटीजन का स्ट्रक्चर है, जिसमें गैलेक्टोज है, एन एसिटाइल ग्लूकोसामाइन है, गैलेक्टोज है और ग्लूकोज है और लिपिड है और ये फ्यूकोज है, ठीक है दोस्तों। तो ये है हमारा एच एंटीजन का स्ट्रक्चर। होता क्या है, जब इस एच एंटीजन के साथ N acetyl glucosamine transferase enzyme act करता है, एक्टिव होता है, तो ये क्या करता है, इस एन एसिटाइल ग्लूकोसामाइन को इस एच एंटीजन के साथ जोड़ देता है। कहाँ पर, टर्मिनल पर। कहाँ पर जोड़ता है, टर्मिनल पर। इसके टर्मिनल पर जहाँ पर फ्यूकोज है वहाँ पर ये जुड़ जाता है, ठीक है। कौन, एन एसिटाइल ग्लूकोसामाइन, ठीक है। कौन से एंजाइम इसको यहाँ पर ऐड करता है, जोड़ता है, एन एसिटाइल ग्लूकोसामाइन ट्रांसफेरेज, ठीक है, ठीक है। और अब बी एंटीजन कब होगा, जब गैलेक्टोज ट्रांसफेरेज एंजाइम इस एंटीजन एच एंटीजन के एंटीजन पे एक्ट करेगा, तो यहाँ पर क्या कर देगा, ये गैलेक्टोज को ऐड कर देगा, ठीक है। तो इसे हम क्या बोल देते हैं, बी एंटीजन, ठीक है। इतना क्लियर है। एक बार फिर से समझा दूं, ये एच एंटीजन है जो आप स्ट्रक्चर देख रहे हैं, जिसमें मैंने आपको बताया अभी, ये एच एंटीजन है। अगर यहाँ पर N acetyl glucosamine transferase enzyme काम एक्ट करता है, एक्टिव होता है, तो ये बनाता है ए एंटीजन। यहाँ पर क्या होता है, इस टर्मिनल ग्लूकोज पर, इस टर्मिनल कार्बोहाइड्रेट पर क्या जुड़ जाता है, एन एसिटाइल ग्लूकोसामाइन, ठीक है। तो इसे हम क्या बोलते हैं, ए एंटीजन। अगर टर्मिनल ग्लूकोज पर गैलेक्टोज जुड़ता है, ये कब जुड़ेगा, जब गैलेक्टो ट्रांसफेरेज एंजाइम इस एच एंटीजन पे एक्ट करेगा, तो यहाँ पर क्या जोड़ेगा, ये गैलेक्टोज, ठीक है। तो इसे हमने क्या बोला, बी एंटीजन, ठीक है। इतना क्लियर है। और इसमें कोई भी अगर एंजाइम एक्टिव नहीं है तो ये क्या रह जाता है, एच एंटीजन, जो कि किसमें प्रेजेंट होता है, o blood group में क्या रहता है, एच एंटीजन प्रेजेंट रहता है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, o blood group. और यहाँ पर इसे B blood group, A blood group बोलेंगे, A blood group, blood group और इसे बी ग्रुप, ठीक है, इसे A blood group, इसे B blood group, और खाली एच एंटीजन रह जाता है, उसमें कोई भी इनएक्टिव रहता है कोई भी एंजाइम, तो यहाँ पर केवल एच रह जाता है, एच एंटीजन रहता है, तो वो H antigen O blood group में प्रेजेंट रहता है। ओनली एच एंटीजन किसमें रहता है, o blood group में, तो वहाँ पर इसे क्या बोलेंगे हम, o blood group, ठीक है। अब ए बी बच गया अब हमारे पास। अब ए बी में क्या होगा, होता क्या है ए बी में, उसमें क्या होता है, ये दोनों एक्टिव हो जाते हैं, N acetyl glucosamine transferase enzyme और गैलेक्टो ट्रांसफरेज एंजाइम, ये दोनों एक्टिव हो जाते हैं। तो ये दोनों क्या जुड़ जाते हैं, लास्ट टर्मिनल ग्लूकोज होता है जो कार्बोहाइड्रेट है वहाँ पर जुड़ जाता है। यहाँ पर एन एसिटाइल ग्लूकोसामाइन, तो यहाँ नीचे कौन जुड़ जाएगा, गैलेक्टोज, गैलेक्टोज, ठीक है। ये दोनों अगर इस टर्मिनल कार्बोहाइड्रेट पर जुड़ जाते हैं तो ये क्या बन जाता है, AB blood group. कौन सा बन जाएगा, AB blood group, ठीक है। इतना समझ में आ गया, ठीक है। यहाँ पर क्या हो रहा है, दोनों एंजाइम एक्टिव हो जा रहे हैं और दोनों में से क्या आ रहा है, गैलेक्टोज भी जुड़ जाएगा और एन एसिटाइल ट्रांसफरेज एंजाइम दोनों जुड़ जाएंगे और यहाँ पर बन जाएगा हमारा AB blood group, ठीक है। तो ये एच एंटीजन पे डिपेंड करता है कि एच एंटीजन के साथ कौन सा एंजाइम एक्ट करके किस एक्ट करके कौन सा एंटीजन बना रहा है, ठीक है दोस्तों। तो ये है आपका Bombay blood group, और ये थोड़ा मैंने आपको समझाने के लिए बता दिया था कि इससे क्या होता है। और लास्ट में मैं एक चीज़ बता दूं, अगर एच एंटीजन, लेकिन बॉम्बे ग्रुप में मैंने बताया था आपको कि उसमें क्या होता है, कोई भी एंटीजन नहीं होता है, ना एच एंटीजन रहता है, ना ए एंटीजन, ना ए बी, ना कोई भी नहीं रहेगा, यानी कि उसमें कोई भी एंटीजन नहीं रहता है। और उसमें एंटीबॉडीज़ कौन कौन सी रहती हैं, तीनों antibody, A antibody, B antibody और एच एंटीबॉडी। इसीलिए दोस्तों Bombay blood group वाले को Bombay blood group वाला ही ब्लड दे सकता है और ये बहुत rare blood group होता है, ठीक है। कोई भी कंफ्यूजन अगर आपको है आज के टॉपिक को लेकर तो आप मुझे कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।